22 जनवरी 2024 को प्रभु राम अपने भव्य महल में विराजमान होंगे। प्रभु राम के विराजमान होने के साथ साथ पूरा भारत एक जगह विद्यमान होगा, यानी कि पूरे भारत की झलक राम मंदिर परिसर में 22 जनवरी को नजर आएगी। भगवान रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। प्राण प्रतिष्ठा में देश के कई विशिष्ट और अति विशिष्ट मेहमान आमंत्रित हैं। तो अब भगवान रामलला के परिसर में ही एक अस्थायी हेलीपैड का निर्माण कराया गया है, जिसे आवश्यकता अनुसार प्राण प्रतिष्ठा के समय इस्तेमाल किया जा सकता है। प्रधानमंत्री के बीते 30 दिसंबर के अयोध्या दौरे को लेकर इस हेलीपैड का निर्माण कराया गया था। अब राम मंदिर ट्रस्ट इस हेलीपैड का इस्तेमाल प्राण प्रतिष्ठा के समय आवश्यकता अनुसार कर सकता है। हालांकि आपको बताते चले, पूरे देश के कई वीवीआईपी मेहमान प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होंगे, जिसमें फिल्म जगत से अमिताभ बच्चन तो क्रिकेट जगत से सचिन तेंदुलकर, अडानी अंबानी के साथ देश के विभिन्न संप्रदाय के साधु संत प्राण प्रतिष्ठा में सम्मिलित होंगे। आने जाने में उनको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, कोई इमरजेंसी हो, तो इसको लेकर राम मंदिर परिसर में अस्थायी हेलीपैड का निर्माण किया गया है।
हेलीपैड बनाया जा रहा है राम मंदिर परिसर में, क्या है?
ये अस्थाई हेलीपैड जब अभी मोदी जी आए थे तीस तारीख को तो कहीं ऐसा ना हो कि उनको मंदिर में दर्शन की इच्छा हो जाए तो एक अस्थाई हेलीपैड प्रशासन ने बना दिया था, वो बना हुआ है। अब उसका उपयोग कोई भी वीआईपी वगैरह आता हो सकता है उनको मंदिर में दर्शन करने के लिए आने पर उसका कर सकते हैं।
प्राण प्रतिष्ठा में पीएम मोदी आएंगे और मेहमान आएंगे तो वो हेलीपैड भी कारगर साबित होगा।
अगर ज़रूरत पड़ी तो उसका इस्तेमाल किया जाएगा।
किसमें?
आने लोगों के, आने वालों के लोगों के
प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में।
भाई उसकी जब भी उपयोगिता होगी प्रशासन के द्वारा तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
जब प्राण प्रतिष्ठा होगा भी।
कोई भी कार्यक्रम प्राण प्रतिष्ठा का भी हो सकता है, उसके बाद भी हो सकता है।
हम्म।
वो तो कभी भी कोई अस्थाई निर्माण है, कभी कोई ज़रूरत है तो वो उसका इस्तेमाल होगा।